तो इस वीडियो में चर्चा करेंगे the man from Toronto movie के बारे में। तकरीबन इसकी जो लेंथ है वो दो घंटे के आसपास रखी गई है। Netflix पे इसको रिलीज किया गया है। जब इस मूवी का ट्रेलर आया था तो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग फनी मुझे लगा था, Comedy थी उसके अंदर, तो मन किया था यार ये मूवी आएगी इसको डेफिनेटली देखना है। तो ये मूवी आई, इसको देखना शुरू किया। अब बात कर लेते हैं इस मूवी में जो कहानी हमें देखने को मिलती है। एक व्यक्ति है जिसका नाम होता है टेडी, जिसको प्ले किया Kevin Hart ने। अब यहां पर टेडी का जो करेक्टर है, जो टेडी करेक्टर है वो काफी ज्यादा एक नॉर्मल पर्सन है जो अपनी वाइफ को खुश रखना चाहता है, जैसे तैसे अपनी लाइफ को चलाने की कोशिश कर रहा है और बहुत ज्यादा भोला भाला इंसान है, उसको लड़ाई से कोई मतलब ही नहीं है। इवन वो एक तरीके की नॉन कॉन्ट्रैक्टिंग ऐसे कुछ करके वो एक बॉक्सिंग भी लेके आता है जिसमें किसी को मारना नहीं है, बस ऐसे बॉक्सिंग हाथ जो है वो हवा में चलाने, इस तरीके की वो चीज लेके भी आता है। यानी वो वॉयलेंस के तो एक तरीके का आप देखोगे उसने आज तक किसी को एक पंच तक नहीं मारा, इसमें वो बताता भी है। अब यहां पर उस इंसान को गलती से मैन फ्रॉम टोरंटो मान लिया जाता है। मैन फ्रॉम टोरंटो एक वो इंसान, टोरंटो या टोरंटो जो भी है, मैन फ्रॉम टोरंटो जो है वो एक कातिल है, एक तरीके से कातिल ही समझ लो, जो बहुत गलत काम करता है। अब यहां पर इस इंसान को, इस भोले भाले इंसान को वो सब चीजें माननी पड़ जाती है, मतलब वो इंसान कंसिडर किया जाता है जो लोगों को मारता है। तब यहां पर जिस तरीके की कहानी हमें दिखाई गई वो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग है। फिर इसको जबरदस्ती एक मिशन पे भेजा जाता है, वो भी मैन फ्रॉम टोरंटो के, असली जो मैन फ्रॉम टोरंटो है उसके साथ। अब मैन फ्रॉम टोरंटो का जैसे करेक्टर हमारे सामने है, वो भाई साहब खड़ूस इंसान है, ऑब्वियसली वो लोगों को मार रहा है, वो कहां से हंसेगा। अब एक जो टेडी है वो बहुत भोला भाला है, लेकिन वो बोलता बहुत है, मुंह फट है, जो मुंह में आएगा वो बकेगा, उसे चुप कराना बहुत ज्यादा मुश्किल है। मैन फ्रॉम टोरंटो वो बोलता नहीं है। अब दोनों की केमिस्ट्री जब हमें देखने को मिलती है बहुत ज्यादा मजा आता है। अब इसमें एक तरीके की वो चीज इसमें फिट कर सकते हैं, जैसे कहते हैं ना कि मैं खिलाड़ी तू अनाड़ी वाली चीज, मूवी की बात नहीं कर रहा हूं, ये जो लाइन है मैं खिलाड़ी तू अनाड़ी वाली बात, इसमें वो फिट होती है। मैन फ्रॉम टोरंटो एक खिलाड़ी इंसान और जो टेडी है वो है अनाड़ी। अब इसको मिशन पे भेजा जाए जिसने आज तक कभी किसी को मारा ना हो, अब ऐसे मिशन पे भेज रहे हैं जहां पर गोलियां चलानी पड़ रही है, तो सोचो कैसा हमारे सामने दृश्य आएगा, वो देखने में बहुत मजा आता है। जो डायलॉग है दोनों के बीच में, जो केमिस्ट्री है, जो असली मैन फ्रॉम टोरंटो है, जो टेडी है, इन दोनों के बीच की जो केमिस्ट्री हमें देखने को मिलती है वो बहुत मजेदार है। डायलॉग बहुत ज्यादा अच्छे हैं और जो मेन जो यूएसपी या फिर जो मेन आपका जो इसमें कंसंट्रेशन बनाए रखेगा वो है टेडी का जो करेक्टर, वही जिस तरीके के जो इसमें वार्तालाप दिखाई गई है, जिसका इसका बिहेवियर दिखाया गया है, जैसे इसके अंदर Action इसके दिखाए जाते हैं, वो आपको बहुत फनी लगेंगे, मजा आएगा आपको देखने के। लेकिन जो टेडी करेक्टर है वही इसकी कमी भी कह सकता हूं इस मूवी की, क्योंकि टेडी का जो करेक्टर है उसी के दम पर ही पूरी मूवी को रखा गया है, वही आपका इंटरेस्ट इस मूवी के अंदर बनाए रखेगा। लेकिन जहां पर वो चुप हो जाता है आपको बोरियत सी महसूस होने लगती है।
लेकिन कहीं कहीं ऐसा होता है कि आपकी उसकी इतनी बातें हैं, उसके इतने सारे डायलॉग हैं, बस लगातार वही बोले जा रहा है, आपको उसकी बातों पर हंसी भी आएगी, लेकिन एक टाइम ऐसा आएगा यार बस करो यार, इतना ज्यादा हो रहा है, इससे सर में दर्द हो रहा है। तो वहां पर आपको लगेगा यार इतना ज्यादा नहीं बोलना चाहिए था, कुछ और कैरेक्टर है उनको भी टाइम दो यार रखने का। और जो भी इसके अंदर जो मिशन दिखाए जाते हैं आप उसमें लॉजिक मत लगा लेना, कहीं सोचोगे यार कि इसमें लॉजिक कहाँ है। देखो मूवी जो होती है वो एंटरटेनमेंट के पर्पज से होती है, लॉजिक तो मैं कहता भी हूं कि लॉजिक मत ही रखो यार, बढ़िया रहेगा। एंटरटेनमेंट लेने जा रहे हो यार, एंटरटेनमेंट लो। और नेटफ्लिक्स पे जब आप अपने घर के ऊपर ये सब घर में मतलब सारी चीजें ये जब मूवी देख रहे हो तो लॉजिक को साइड में रखकर एकदम रिलैक्स होकर मूवी देखना, आपको ये पसंद आएगी। लेकिन इससे ज्यादा उम्मीदें मत लगा लेना, क्योंकि वही चीजें हैं ना कि आपने ज्यादा उम्मीदें लगा ली। मैंने तो नहीं लगाई थी, बस मुझे ये मूवी देखना था, इंटरेस्ट था मुझे जब इसका ट्रेलर देखा था तो मैंने बिना ज्यादा उम्मीदें लगाई ये मूवी देखी थी और मुझे ठीक ठाक ये मूवी लगी। हंसा भी, थोड़ा बहुत बोर भी हुआ, सर में दर्द भी हुआ। कहानी की बात करूं तो इतनी ज्यादा इंटरेस्टिंग मुझे नहीं लगी। लास्ट में जो इसकी एंडिंग दिखाई जाती है तो मुझे सच कहूं मुझे रोहित शेट्टी की याद आ जाती है, क्योंकि उसमें वही गाड़ियां उड़ रही हैं, सेम वही फीलिंग आ रही है कि मैं रोहित शेट्टी की मूवी देख रहा हूं। फिर यहां पर ऐसे फीलिंग होती है कि यार कहीं इन्होंने बॉलीवुड को कॉपी तो नहीं कर लिया। ऐसा पहली बार हुआ होगा कि पहली क्या शायद पहले भी कर रखा होगा कि हॉलीवुड वालों ने बॉलीवुड को कॉपी कर रखा है और यहां पर सेम चीजें वही रखी गई हैं। ये मूवी आपको हिंदी डब में भी मिलेगी। अब हिंदी डबिंग यार इतनी ज्यादा मुझे पसंद नहीं आई क्योंकि बॉलीवुड की रेफरेंस इसके अंदर रखा गया है और कुछ जगह पर सेम टू सेम डब नहीं करके कुछ अलग ही तरीके की इन्होंने डब करके दी, तो वो मुझे थोड़ा सा पसंद नहीं आया। बाकी ठीक ठाक है, काम चल जाता है हिंदी डब से। तो मेरी तरफ से इस मूवी को मैं देना चाहूंगा five out of ten. One time तो डेफिनेटली आप इसे कंसीडर करें, आप, आपको मतलब पसंद आएगी। कोई भी वल्गैरिटी वाला इसके अंदर सीन नहीं है, कोई भी मार काट वाला इसके अंदर सीन नहीं रखा गया है, मतलब फैमिली मूवी मैं इसको कह सकता हूँ। कोई भी ऐसा हाँ नहीं ऐसा कुछ चीजें वो चोड़े वो, वो तो है। खैर बस आज के लिए इतना ही रखते हैं। अगर आप लोगों ने मूवी देखी है तो कमेंट सेक्शन में अपने विचार रख देना, और नहीं देखी है तो जाकर देखो, फैमिली के साथ देख सकते हो। बस इतना ही होता। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।